Hello friends, welcome back to my channel. आज एक और वीडियो आपके साथ में शेयर करने के लिए आई हूँ phrasalverbs with go. Phrasal verb क्या होती हैं वो आपको मैं पहले ही एक वीडियो में बता चुकी हूँ। आज हम गो से जो phrasal verbs होते हैं कुछ उनको देखते हैं और उनके एग्जाम्पल्स को देखते हैं। First one is go along. Go along means क्या होता है? कंटिन्यू एन एक्टिविटी। किसी भी एक्टिविटी को जो भी आप काम कर रहे हैं उसको कंटिन्यू रखना, यानी कि उसको जारी रखना, किसी काम को जारी रखना। एक इसका एग्जाम्पल देखते हैं। Please go along with your work. Please go along with your work. कृपया अपने काम के साथ चले। यहाँ meaning क्या हो गया? वही कि अपने काम को जारी रखें, अपने काम को जारी रखना, ठीक है। Please go along with your work, अपने काम को जारी रखें या अपने काम के साथ में चलें। एक और sentence देखते हैं सेम इसी का। We will make it up as we go along. We will make it up, okay, as we go along. जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे हम इसे बना लेंगे। ओके, आपको इजीली समझ में आ रहा होगा। We will make it up, हम इसे बना लेंगे एज वी गो अलोंग, जैसे हम आगे बढ़ेंगे, जैसे जैसे हम इसको जारी रखेंगे, यानी कि हम उस काम को जैसे जैसे जारी करेंगे हम उसको बना लेंगे, उस काम को एक तरीके से पा ही लेंगे। सिंपल वे हो गया समझने का। नेक्स्ट है go away. Go away means क्या होता है? गो मीन्स होता है जाना, अवे मीन्स दूर, ठीक है। गो अवे यानी कि लीव अ प्लेस, एक जगह छोड़ देना। लीव अ प्लेस, एक जगह को छोड़ देना, एक जगह छोड़ दो। सो, इसको हम sentence में कैसे यूज़ कर सकते हैं, ये भी बहुत सिंपल है। I request you to go away from here right now. I request you to go away from here right now. मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ या मेरी आपसे प्रार्थना है कि आप यहाँ से दूर चले जाओ या इस जगह को छोड़ दो। सिंपली आई थिंक आपको समझ में आ रहा होगा कि मेरा आपसे अनुरोध है, अनुरोध है कि आप इस जगह को जो है यहाँ से चले जाओ या यहाँ इस जगह को जो है छोड़ दो। I request you to go away from here, right. इस तरीके से सिंपल सिंपल छोटे छोटे sentence हम स्टार्ट करेंगे। गो अवे यानी कि लीव अ प्लेस, एक प्लेस को छोड़ देना। आप सिंपली इसको सिर्फ गो अवे भी बोल सकते हैं, गो अवे यहाँ से जाओ, इस तरीके से भी इसको हम यूज़ कर सकते हैं। थर्ड जो है गो को यूज़ करके हमारे phrasal verb है गो थ्रू। गो थ्रू यानी कि एक्सपीरियंस समथिंग, किसी चीज़ का एक्सपीरियंस करना, किसी भी चीज़ का अनुभव करना, ठीक है। थ्रू मीन्स क्या होता है? माध्यम, गो मीन्स जाना। अब दोनों के अगर जाना माध्यम हम समझेंगे हमें नहीं समझ में आएगा, इसीलिए मैं आपको कहती हूँ कि phrasal verbs हमें हमेशा याद करनी पड़ती है। सो इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं। It would be best for you, it would be best for you to go through the adventure once in your life. It would be the best for you to go through the adventure once in your life. आपके लिए सबसे अच्छा होगा कि आप अपने जीवन में एक बार यह साहसिक कार्य ज़रूर करें। इनके कोई ना कोई काम अपने जीवन में एक बार आप ज़रूर करें, किसी न किसी चीज़ का एक अनुभव एक बार आप ज़रूर लें, यानी कि गो थ्रू, किसी चीज़ के अनुभव करना, किसी भी चीज़ का अनुभव करना, राइट। नेक्स्ट जो है हमारा sentence, वो सॉरी नेक्स्ट जो है हमारी phrasal verb, वो भी हम देखते हैं। देखिए सिंपल सिंपल है, आपको पूरा sentence ये याद करने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ इनका meaning याद करना है। गो बैक यानी कि रिटर्न हो जाना, वापस हो जाना, ठीक है। कि जब बोलेंगे गो बैक, वापस हो जाओ, या मैं वहाँ से रिटर्न हो गया। सिंपली मुझे पूरी इंग्लिश नहीं आती बोलनी, ठीक है, तो मैं पूरी लाइन नहीं बोल रही, मैं खाली बोल दूंगी रिटर्न हो जाओ, गो बैक या फिर वापस हो जाओ। सिंपल आपको समझ में आ रहा है। सो एक एग्जाम्पल हम इसका देखते हैं। The teacher asked the students to go back to their respective classes. The teacher asked, जो टीचर्स थे उन्होंने बच्चों से पूछा, the to the students to go back on their respective classes. Okay, teacher ने छात्रों को अपनी अपनी कक्षाओं में वापस जाने के लिए कहा। सिंपली अपनी अपनी यानी कि रेस्पेक्ट, यानी कि जिन जिन क्लासेस में वो हैं। इसको मैं आपको बोलती हूँ ना कि हर बार ये चीज़ कि वर्ड्स को हमें कभी-कभी समझना भी पड़ता है और वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तभी हम अपने आप को इम्प्रूव कर पाते हैं। फिफ्थ जो हमारी phrasal verb है गो से, वो है गो आफ्टर। गो आफ्टर यानी कि परस्यू करना, पाने की कोशिश करना, किसी चीज़ के पीछे पड़ जाना, राइट। गो आफ्टर कि गो आफ्टर, वो तो उसके पीछे ही पड़ गई, यानी कि शी इज़ गो आफ्टर, ठीक है, कि वो उसके पीछे पड़ी हुई है। सिंपल सिंपल थोड़ा थोड़ा सा समझेंगे, बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। किसी भी चीज़ को पाने की कोशिश कर देना, गो आफ्टर, परस्यू करना या किसी चीज़ को पाने की कोशिश करना। A dedicated person will always go after his goals. A dedicated यानी कि जो एक समर्पित व्यक्ति होता है, जिसको मतलब कोई चीज़ पानी है, वो उस चीज़ के पीछे लग ही जाता है। एक समर्पित व्यक्ति जो होता है वो हमेशा अपने लक्ष्यों के पीछे जाता है, अपने लक्ष्यों के पीछे लगा रहता है, उनको पाने की कोशिश करता रहता है। I think ये जो phrasal verbs हैं आपको समझ में आई होंगी। सिंपल सिंपल से सेंटेंसेस देखे हैं हमने इसके, बट यस मैं ये चीज़ आपको सबसे ज़्यादा बोलूँगी, ज़रूरी नहीं है कि आप इसे sentence बनाएं, बट आप इनको phrasal verbs को भी यूज़ करते हैं ना, गो आफ्टर यानी कि परस्यू करना, पाने की कोशिश करना, तो आप इनको hindi में भी जब इनको बोलना शुरू करेंगे ना आप, तो आप अपने आप को इम्प्रूव करेंगे। I hope ये जो वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद।